सर नमस्कार।
सत साहिब जी।
सर क्या नाम है आपका?
मेरा नाम जसपाल दास है जी और मैं लुधियाना पंजाब से हूँ जी।
सर संत रामपाल जी महाराज से कब जुड़े आप?
हम संत रामपाल जी महाराज जी से 2000 सन 2014 में से जुड़े हम।
कौन से महीने में सर?
तकरीबन छवें महीने में जुड़े हम।
सर संत रामपाल जी महाराज की शरण में आने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ने से पहले हम बाबा बालकनाथ जी की भक्ति करते थे और बाबा बालकनाथ जी की भक्ति, क्योंकि हमारा जन्म जो था बचपन से ही हम परमात्मा से काफ़ी जुड़े हुए थे और हम पैदल यात्रा वगैरह भी करते थे, बाबा बालकनाथ जी पे जाते थे।
सर आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में कैसे आए?
संत रामपाल जी महाराज जी की शरण में हम इंटरनेट के ज़रिए से जुड़े थे परमात्मा की शरण में, क्योंकि परमात्मा की कृपा से हमारा कारोबार पहले ही अच्छा था, काफ़ी अच्छा, परमात्मा की कृपा से बहुत अच्छी सेटिंग है, अब भी है, पहले भी थी। जैसे कि आ, मन में काफ़ी तड़प थी भी परमात्मा कहाँ है, परमात्मा कैसे मिलेगा। हम इतनी दूर से धक्के खाते, लुधियाना से पैदल बाबा बालकनाथ की गुफा पर जाना, फिर आना, दस दस दिन के सफ़र में ही लगा देना, पैदल चलते चलते हमारे पैरों में पैरों में छाले पड़ जाने, इतना मुश्किल हो जाना कि हमको आते तीन चार दिन तो होश ही नहीं रहती थी भी क्या यार किधर, हम यही सोचते रहते थे कि हम हमको परमात्मा क्यों मिलेगा, कैसे मिलेगा, कैसे मिलेगा परमात्मा। हम यही सोचते रहते थे भी ये परमात्मा हम इतनी दूर जाते हैं, इतनी दूर आते हैं। और सबसे बड़ी बात मन में ये ठेस लगती थी भी अगर परमात्मा पहाड़ों में है तो दो रुपये वाली चीज़ पहाड़ों में बीस रुपये की बिकती है, अगर यहाँ पर परमात्मा है तो वो अंधे क्यों नहीं हो जाते लोग जो दो रुपये वाली चीज़ दो सौ रुपये में या बीस रुपये में बेचते हैं। और भीड़ के समय वहाँ पर जो दस रुपये, सौ रुपये या दो सौ रुपये नाइट वाला कमरा पाँच पाँच हज़ार रुपये नाइट में चल रहा है, क्या चक्कर है? ये परमात्मा है या कोई ड्रामेबाजी है? यही चक्कर में हम सोचते रहते थे कि परमात्मा हमको कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा। और कई बार तो ऐसे मन में आ जाता था भी हे परमात्मा मेरा सब कुछ ले लो, जो आपने मेरे को दे दिया है वो भी ले लो, लेकिन मेरे सामने आ जाओ, मुझको पता तो लग जाए परमात्मा है कौन।
तो फिर संत रामपाल जी महाराज के बारे में आपको इंटरनेट के थ्रू कैसे पता चला? कैसे आपको लगा कि संत रामपाल जी महाराज सही भक्ति बता रहे हैं?
जैसे कि परमात्मा पाने की तड़फ बहुत देर से थी और एक दिन मन में आया भी परमात्मा कहाँ है, कैसे है। दुनिया इंटरनेट के माध्यम से हर चीज़ खोज लेती है, क्या हमको परमात्मा भी मिल सकते हैं? फिर बैठे बैठे एक दिन बस नेट लगवाया घर पे और शुरू हो गए। रात को काम से आए दस साढ़े दस बजे नेट लगाना शुरू किया और हु इज़ GOD लिख करके सर्चिंग शुरू कर दी। और हु इज़ GOD लिखने के बाद आया तो कुछ नहीं, मन में आया चलो यहाँ पर डेरा ब्यास है, पूरा इंडिया लेवल का एक बहुत हाई स्केल का इनका सर्कल है, क्यों ना हम इनका ज्ञान सुने, ये क्या बताते हैं, कैसे बताते हैं, देखते हैं, अगर बढ़िया लगा तो जुड़ जाएंगे, नहीं तो कोई बात नहीं है। और नेट पे हमने तीन रात लगातार डेरा ब्यास का satsang सुना और कुछ समझ में नहीं आया, समझ में आता भी था लेकिन हर बात, हर बार, हर पॉइंट KABIR साहब जी से लिया जाता था। जैसे कि वो अपने सत्संगों में बताते थे, KABIR साहब ये कहते हैं, KABIR साहब प्यार से ये समझाते हैं। चलो छोड़ा, कोई बात नहीं। तीन रातें उनका satsang देखा। उसके बाद हमारी जो पत्नी है, धर्म पत्नी, उन्होंने डेरा सच्चा सौदा से नामदान लिया हुआ है बचपन से ही। घर वाले बोलने लगे भी आप सच्चा सौदा से जुड़ जाओ। हमने कहा चलो कोई बात नहीं, इनकी भी चेक करते हैं। नेट पर हमने सच्चा सौदा का पूरा satsang 20-25 मिनट का देखा। satsang देखने के बाद जब उनकी ड्रामेबाजी देखी तो हमको समझ नहीं आई। एक तरफ वो बोल रहे थे भी अपना एक सादगी से जीवन जियो, अच्छे तरीके से जीवन जियो, और बाद में वो कहते I am a love charger, तो हमारी समझ से बात बाहर हो गई। उसके बाद जब मैंने एक इन इनों इनका हमने satsang सुना तो ये भी यही बता रहे थे भी KABIR साहब ये कहते हैं, KABIR साहब वो कहते हैं। फिर मैंने सोचा अगर सभी तरफ KABIR साहब हैं तो क्यों ना हम KABIR साहब को फॉलो करें। और मैंने satsang बाय KABIR साहब लिखकर जब नेट पर सर्च मारी तो Sant RAMPAL जी महाराज, टिपानिया ब्रदर्स और काफ़ी राम दोदरे कुछ ऐसे करके नेट पर खुला। तो काफ़ी देर मैं टिपानिया ब्रदर के सॉन्ग सुनता रहा। उसके बाद जब परमात्मा का Sant RAMPAL जी महाराज का satsang सुना तो मेरी समझ से बाहर हो गया भी इतने अच्छे विचार और हर चीज़ विद PROOF तो समझना चाहिए। जब तकरीबन मैं 18 रातें लगातार Sant RAMPAL जी महाराज का satsang देखता रहता और इंटरनेट के ज़रिए देखता ही रहता, मेरे को ये नहीं पता लगता भी मैं रात के 10 बजे बैठा हूँ और कब सुबह के 5 बज गए हैं। इतना ये एक टाइम पास आप मत समझिए, इतनी गहराई थी। जब मैंने अब बातें करनी <clears throat> जब मैंने बातें करनी अपने परिवार से, अपने पिताजी से बातें करनी, अब तो वो शायद एक्सपायर हो चुके हैं, उनसे मैंने बातें करनी, मैंने कहा पापा जी आप देखिए ये ब्यास वालों के नामदान बता रहे हैं अभी, वो ओंकार ररंकार सोहम सतनाम और ज्योत निरंजन, ये पांच अक्षर देते हैं। जब मैंने अपने पिताजी से ये बात कही, पिताजी कहते फिर लगाओ। फिर जब लगाया तो पिताजी ने अपना Sant RAMPAL जी महाराज के मुख से जब सुना भी ओंकार ररंकार सोहम सतनाम और ज्योत निरंजन ये पांच अक्षर देते हैं, हमारे पिताजी ने बोला भाई ये गुरु पूरा है, निकल जा, इससे पूरा गुरु और दुनिया में कोई नहीं है।
सर, जब आपने Sant RAMPAL जी महाराज से नाम दीक्षा ली, उनकी शरण में गए, तो सर आपका पहला एक्सपीरियंस क्या रहा?
जैसे कि मैं संत रामपाल जी महाराज के पास जब पहुंचा, सबसे पहला एक्सपीरियंस तो ये हुआ, कारोबार परमात्मा की कृपा से अच्छे थे, हैं, मन में कुछ अहंकार भी था। मैं स्टेशन पर पहुंचा, बरवाला के बारे में पूछा, वो कहते हैं जी एक पैसेंजर जाती है जी लुधियाना से बरवाला। हमने सोचा भाई हम पैसेंजर पे नहीं जाएंगे, ये सच्चाई है, इसको मजाक मत समझिएगा। हमने कहा भी हम पैसेंजर पर नहीं जाएंगे, हम तो फास्ट ट्रेन पर जाएंगे। हम, हमारे इतने दिन कैसे बुरे हो गए, हम पैसेंजर पर सफ़र करने शुरू कर देंगे, क्योंकि मन में अहंकार बहुत था। क्योंकि जुड़े ही पहले ऐसी जगह थे जहाँ पर मान बढ़ाई बहुत, फर्स्ट पॉइंट मान बढ़ाई होती थी, हमने ये करना है, हमने वो करना है। हम, हमने टिकट ली, अम्बाला पहुँचे, अम्बाला से फिर बाद बाय बस हम संत रामपाल जी गुरु जी के पास पहुँचे। वहाँ पर जाकर satsang सुना, ज्ञान को समझा, उसके बाद कुछ भक्तों से डिस्कस हुआ। फिर जब हम नाम दीक्षा लेकर संत रामपाल जी महाराज जी के पास गए उनके दर्शनों के लिए, तो संत रामपाल जी महाराज बोले, आ गए, आपको तो बहुत जल्दी थी, आप तो एसी ट्रेन में जाने वाले थे। हमारा तो आंसू निकला है, हे परमात्मा ये कहाँ तक आपने तारें जोड़ रखी हैं, आज मैं पहली बार ज़िंदगी में आया हूँ और आप, मैं लुधियाना से चल रहा हूँ, मैं आपसे कब का टच हूँ। वो बोलने लगे संत रामपाल जी महाराज, अरे आ गए तुम तो भगत जी बहुत लेट हो गए, परमात्मा जानता हम कैसे पहुँचे यहाँ।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको और क्या लाभ मिले?
लाभ देखिए जी, पैसे का लाभ या और भी जो भी लाभ थे, ये तो परमात्मा की कृपा से पहले ही बहुत थे। लेकिन एक बात मैं ये भगत समाज से कहना चाहता हूँ, ये एक पहला इंसान है, पहले भी बहुत लोग आए हैं और आ रहे हैं दिन ब दिन, करोड़ों की दुनिया में, करोड़ों की अपना लाइन में संगत आ रही है। मेरे साथ क्या हुआ, परमात्मा ने अपना वादा पूरा किया। मैंने पहले कहा, हे परमात्मा मेरा चाहे तू सब कुछ ले ले, लेकिन मुझको पता लग जाए भी परमात्मा है कौन। संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ने के बाद मेरा काम दिन ब दिन डाउन होना शुरू हो गया, लेकिन मैं अपनी जगह से नहीं हिला। मेरे घर वाले, मेरी वाइफ, मेरे सभी रिश्तेदार बोलने लगे, तेरा दिमाग ख़राब हो गया, तू गुरु जी के पास चला गया, तेरा कारोबार डाउन हो गया, पापा हॉस्पिटल में दाखिल हो गए, एक्सपायर भी हो गए, तू इनको छोड़ दे। मैंने कहा नहीं भाई, वो वादा पूरा कर रहे हैं, मैंने बोला है चाहे मेरा सब कुछ चला जाए लेकिन मेरे को परमात्मा की नॉलेज आ जाए। जब अब तकरीबन डेढ़ साल हो गया मेरे को नाम दीक्षा लिए हुए, अब परमात्मा की कृपा से मेरे पास सब कुछ है, सारी सेटिंग हो चुकी है, जो भी किसी का लेना देना सब ख़त्म हो चुके हैं। अब परमात्मा की कृपा है, कारोबार भी अच्छा चल रहा है।
सर, बरवाला की घटना के बाद आपको कभी लगा, आपको इस प्रकार की कोई शंका हुई, कहाँ मैंने संत रामपाल जी महाराज को गुरु बना लिया, उनके ऊपर तो बहुत सारे आरोप लग गए, अब वो जेल में है, कभी आपको फील हुआ कि संत रामपाल जी महाराज को गुरु बनाकर आपने गलती की?
हमारे को ऐसी बात कभी भी मन में नहीं आई कि हमने संत रामपाल जी महाराज को गुरु बनाकर कोई गलती की। हमने गलती क्यों की, कैसे की? गुरु जैसे कि हमारे पंजाबी में कहावत है, दूध पियो छान के, गुरु बनाओ जान के। गुरु को अच्छी तरह से सोच के, समझ के, विचार कर ही, हम एक पंजाबी लोग ऐसे हैं जो कि परमात्मा की कृपा है, पूरे वर्ल्ड को पता है, पंजाबी लोग कभी मार नहीं खाते हैं। हम कैसे मार खा जाएंगे भी ये गुरु गलत है या सही है? क्योंकि पंजाबी लोग, खास करके जो पंजाब के लोग हैं, वो परमात्मा की बाणी से, श्री गुरु ग्रंथ साहब जी से और तकरीबन तकरीबन जैसे कि गुरु जी भी बताते हैं भी जो पंजाब के लोग हैं वो बानी में और परमात्मा में इतने दृढ़ हैं, वो कभी धोखा नहीं खा सकते हैं। हमने जब भी देखा, क्योंकि संत रामपाल जी महाराज जो भी PROOF बताते हैं, जो भी बताते हैं, जितना भी समझाते हैं, सभी वेदों और ग्रंथों के हिसाब से बता, बताते हैं। हम पढ़ा लिखा समाज हैं, अगर हम भी ना समझे तो फिर क्या फायदा है।
सर, आज तक जितने भी संत, महंत, धर्मगुरु हुए हैं, उन्होंने KABIR साहब जी को संत, सतगुरु या KABIR दास जी कहकर संबोधित किया है, लेकिन संत रामपाल जी महाराज मात्र एक ऐसे संत हैं जिन्होंने KABIR साहब जी को एक भगवान के रूप में प्रस्तुत किया है। सर, क्या आधार है कि संत रामपाल जी महाराज KABIR साहब जी को भगवान की उपाधि देते हैं? इसको स्पष्ट कीजिए।
सर, ऐसा है, जैसे जिसकी सोच है वो वैसे ही बात करेगा। जितने भी इस समय दुनिया में संत हैं, संत रामपाल जी महाराज को छोड़ करके वो सारे तकरीबन दंत katha या सुना सुनाया ज्ञान ही सभी को बता रहे हैं। संत रामपाल जी महाराज जी ही केवल एक ऐसे महान संत, तो आपके माध्यम से मैं कह रहा हूं, जबकि वो पूर्ण परमात्मा KABIR साहब ही हैं हमारी सोच के अनुसार। लेकिन संत की उपाधि मैं इसलिए दे रहा हूं, आप संतों पर बात कर रहे हो। इस समय पूर्ण संत संत रामपाल जी महाराज अगर संत की तरफ से सोचे तो वो पूर्ण संत हैं, हमारी तरफ से वो पूर्ण परमात्मा हैं। आगे बात ये रही कि आप कहते हो कि KABIR साहब को सभी ने KABIR दास या भक्त KABIR कहकर ही संबोधित किया है, और संत रामपाल जी महाराज पूर्ण परमात्मा इनको कैसे बताते हैं? जैसे कि मैंने पहले बताया कि लोग जिसको जितना ज्ञान है वो उतनी ही बात करेगा। अब संत रामपाल जी महाराज वेद और शास्त्र के अनुसार बता रहे हैं अभी पूर्ण परमात्मा कौन है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया, हम पंजाब से हैं, पंजाब में हम श्री गुरु नानक देव जी की बाणी, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी, और इससे काफ़ी लगाव है हमारा, क्योंकि ये एक ऐसी अमृत बाणी है, जैसे बाणी में भी आता है, धुर की बाणी आई जिन सगली चिंत मिटाई। अगर ये बाणी समझकर, ये बाणी सुनकर किसी के मन में शंका रह गई तो वो मेरे हिसाब से फिर धुर की बाणी कैसे हो गई। जैसे संत रामपाल जी महाराज बताते हैं 721 नंबर पेज पर पूर्ण परमात्मा का पूरा बख्यान है भी पूर्ण परमात्मा श्री गुरु नानक देव जी के हिसाब से दुनिया में कौन है। ऐसे 721 नंबर पेज पर लिखा है, यक अर्ज गुफ्तम पेश तो तर गौस कुन करतार, हक्का KABIR करीम तू बेऐब परवरदिगार।
अगर हम इसको दूसरी तरफ लें, अगर कोई जैसे मेरी किसी से डिस्कस होती है तो वो कहते हैं ये फारसी के शब्द हैं। हम पढ़े लिखे हैं, इंटरनेट का ज़माना है, आप फारसी की डिक्शनरी खोल लो, उसको हिंदी में, पंजाबी में, अंग्रेजी में, उर्दू में, जिसमें मर्जी ट्रांसलेशन करके देख लो भी इसका क्या मतलब है। इसके मतलब के बाद कई जगह पर श्री गुरु नानक देव जी की बाणी में तो स्पष्ट लिखा हुआ है, जैसे कि 24 नंबर पृष्ठ पर आता है, एक स्वान दोए स्वानी नाल, भलके भौंके सदा बखियाल, कूड़ छुरा मुट्ठा मरदार, धानक रूप रहा करतार, पत की पादना करनी की कार, हो बिगड़े रूप रहा विकराल, तेरा एक नाम तारे संसार, मैं एहो आस एहो आधार, मुख निंदा आखां दिन रात, पर कर जोही नीच सनात, काम क्रोध तन वसे चंडाल, धानक रूप रहा करतार। धानक के रूप में केवल, धानक का मतलब जुलाहा होता है, जुलाहे के रूप में केवल KABIR साहब ही आए हैं और दुनिया में ना तो कोई SANT आया है ना ही कोई देवी देवता आया है। इससे क्लियर होता है KABIR साहब ही पूर्ण परमात्मा है। उसके बाद नौ सौ उनहत्तर नंबर पेज पर अगर आपको इससे भी समझ नहीं आ रही है तो नौ सौ उनहत्तर नंबर पेज पर, 969 पेज पर आप खुद पढ़ सकते हो श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बाणी में। नौ सौ उनहत्तर नंबर पेज पर श्री गुरु ग्रंथ साहिब की बाणी में लिखा है, अब तो जाओ चढ़ो सिंहासन, मिले है सारंग पानी, राम कबीरा एक पए हैं कोई ना सके पछाणी। इससे भी स्पष्ट मेरे हिसाब से तो और कहीं लिखा हो ही नहीं सकता।
सर, जैसा कि गुरुद्वारों में एक पाठ होता है, उसमें भी कहा गया है कि KABIR साहब के बारे में कुछ वाणियाँ हैं, कुछ बातें हैं, इसके बारे में स्पष्ट कीजिए।
इसके बारे में सर मेरा ये एक विचार है। विचार क्या है, ये तो सच्चाई है, इसमें विचार, सच्चाई में विचारों की कोई मेरे हिसाब से अहमियत नहीं होती है। जैसे कि मैंने बताया अभी तीन PROOF तो मैंने आपको बता दिए हैं, कम से कम, कम से कम सौ से ज़्यादा proof Kabir is God, Kabir is supreme God के श्री गुरु नानक देव जी की वाणी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी में अंकित हैं। जैसे कि वहाँ वाणी में रोज AARTI आरता होता है, देवी देवताओं की AARTI होती है, पूर्ण परमात्मा का आरता होता है। उसमें बताया जाता है, सुन संध्या तेरी देव देवाकर, अदपत आद समाई, सिद्ध समाध अंत नहीं पाया, लाग रहे शरनाई, ठाडा बर्मा निगम विचारै, अलख न लखिया जाई, तत का तेल नाम क्या बाती, दीपक लियो उजियारा, जोत लाए जगदीश जगाया, बूझै बूझण हारा, पंजे शब्द अनाहद बाजे, संगे सारंग पानी, KABIR दास तेरी AARTI कीनी निरंकार निर्वाणी, गोपाल तेरा आरता, जो जन तुमरी भगत करन ते तिनके काज सवारता। इससे बड़ा PROOF मेरे हिसाब से पूरे वर्ल्ड में, पूरे ब्रह्मांड में नहीं हो सकता है।
सर, Sant RAMPAL जी MAHARAJ ने आप लोगों को शास्त्रों की इतनी गहरी जानकारी प्रदान की है। Sant RAMPAL जी MAHARAJ से नाम दीक्षा लेने के बाद आपके जीवन में बहुत सुधार हुआ, आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार हुआ। उसके बावजूद एक SANT के ऊपर इतने सारे आरोप लगना क्या बखान करता है, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
इसके बारे में तो ये मैं ये कहना चाहता हूँ कि जैसे बेसिकली मैं बार बार एक ही बात बोल रहा हूँ, हम पंजाब से हैं, श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी पर हमारा पूरा, जैसे कि हमने बाणी शुरू से ही बाणी में जुड़े हुए हैं। और ऐसा भी था अभी जैसे हम कोई भी बाणी सुनने लगते थे तो सारी सारी दिहाड़ी परमात्मा की बाणी सुनते रहते थे।
अगर आप अब आप बात कर रहे हो भी संत रामपाल जी महाराज पर इतने ब्लेम है, इतने सब कुछ लग चुका है, मैं किसी की भी किसी के साथ मिलाप नहीं कर रहा। आप ये मत सोचिए मैं किसी की किसी के साथ कंपैरिजन कर रहा हूँ। जैसे कि श्री गुरु नानक देव जी को बाबर ने जेल में कर दिया था, जो संत, जो महापुरुष मौके की जो पॉलिटिक्स है, जो उनके खिलाफ जाता है, मौके के संतों के खिलाफ जो होता है, उसको हमेशा ही मौके की मौके की सरकारें धक्का करती रह, रही हैं और करती ही रहेंगी, क्योंकि सभी धर्म गुरुओं की दुकानें बंद होती हैं, सभी धर्म गुरुओं की पोलें खुलती हैं। इसीलिए ये सभी धर्म गुरु जितने भी हैं, ये सभी सरकार के वोट बैंक हैं, ये सरकार के हिसाब से चलते हैं। और जो महापुरुष होते हैं, जो महान संत होते हैं, वो सरकारों के चक्कर में नहीं आते हैं, वो अपनी सच्चाई पर अटल रहते हैं। उसी तरीके से वैसे ही श्री गुरु नानक देव जी अपनी बातों पर, अपनी सच्चाई पर अटल रहे और उस समय बाबर ने उनको जेल में कर दिया। इस समय इस सरकार ने, इस झूठी सरकार ने संत रामपाल जी पर आरोप लगाए हैं, जो झूठे आरोप लगाए हैं। अभी 18 महीने हो चुके हैं संत रामपाल जी पूर्ण परमात्मा को जेल में गए हुए, अभी तक सिद्ध क्यों नहीं कर सके हैं? सिद्ध हो ही नहीं सकते क्योंकि सच्चाई है जी।
सर, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि आज के दिन हिंदुस्तान में संतों महंतों की बाढ़ सी आई हुई है। आखिर लोगों के लिए समझना मुश्किल हो गया है कि सच्चा सदगुरु कौन है, आखिर गुरु बनाया किसको जाए। आप क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में?
सच्चा सतगुरु देखो जी, भगत समाज, पहले तो भगत समाज सारे ही भगत हैं, जो कहीं भी जा रहे हैं, देवी पर जा रहे हैं, देवता पर जा रहे हैं, पहाड़ों में जा रहे हैं, नदियों में जा रहे हैं, बाढ़ में जा रहे हैं, बाढ़ में जा रहे हैं, जिधर भी जा रहे हैं। पहली बात ये है भी पूर्ण संत की पहचान ये है, पूर्ण संत वेदों शास्त्रों के अनुसार ही भक्ति बताता है। जैसे कि गुरुजी भी बताते हैं, जो टीचर सिलेबस के अनुसार भक्ति, सिलेबस के अनुसार पढ़ाई करवाता है, वही टीचर है, बाकी सब अनजान हैं, बाकी सब बेवकूफ़ तरफ के लोग हैं।
सर, आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहेंगे?
भगत समाज को मैं यही संदेश देना चाहता हूँ जी, जैसे कि आप पढ़े लिखे हो, समझदार हो, इतने इतने बड़े दुकानदार हो, व्यापारी हो। छोटी सी एक मैं डेफिनेशन भी बताना चाहता हूँ अपनी तरफ से। एक दुकानदार, एक सिंपल दुकानदार अपनी दुकान में वही सामान रखेगा जिससे उसको फ़ायदा होगा। आठ रुपये वाली चीज़ अगर दस में बिकेगी तो वो बेचेगा, नहीं तो आठ वाली सवा पौने आठ वाली भी वो नहीं बेचेगा। ये मानव जीवन, मानव शरीर बार बार नहीं मिलेगा, इसका हम लाभ लेकर चलें। कारोबार के साथ साथ परमात्मा की तरफ भी ध्यान दें। हम तो यही कहना चाहते हैं भी ये शरीर, मानव शरीर बार बार नहीं मिलेगा। पूर्ण संत, पूर्ण परमात्मा, मेरे हिसाब से पूर्ण परमात्मा है, आपके हिसाब से हो सकता है पूर्ण संतों, पूर्ण परमात्मा धरती पर आए हुए हैं, अपना ज्ञान ऊट पटांग की बातें छोड़ करके, जैसे कि हम एक सिंपल सी बात है, एक मोबाइल है, दो चार पाँच दस हज़ार रुपये वाला भी मोबाइल है, वो भी हम बार बार बदल के कुछ ना कुछ नया देखते रहते हैं। मैं तो भगत समाज को ये कहना चाहता हूँ, आप चाहे मोबाइल की तरह ही तीन चार पाँच महीने ही सही केवल परमात्मा की तरफ लगा कर देख लीजिए, संत रामपाल जी महाराज की शरण पर आकर देख लीजिए, अगर आपको समझ आती है तो आप आओ, नहीं समझ आती है तो कोई बात नहीं, एक बार अपने वेदों को ग्रंथों को चेक जरूर कर लो भी कौन हमको सही बता रहा है कौन गलत बता रहा है।
जी बहुत बहुत धन्यवाद।
सत साहिब जी।